अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा और आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy. First year chemistry के अंदर आज हमारी है Heat of Formation को स्टडी करने की, और लास्ट लेक्चर के अंदर हम लोगों ने हेसेस लॉ को स्टडी करा था और आज जो है उसकी एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन हम लोग समझने वाले हैं। बड़ा मज़ेदार लेक्चर होगा आज का, इस लिहाज से कि Heat of Formation कैलकुलेट करना आसान है और पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बट फर्स्ट ऑफ ऑल इसको आपने डिफाइन करना सीखना होगा कि what is Heat of Formation. तो याद रखिए किसी कंपाउंड की Heat of Formation क्या है, चेंज ऑफ इंथैल्पी। इंथैल्पी का चेंज है when 1 gram mole of substance is formed from its elements. कोई भी कंपाउंड बन रहा है और वो जो कंपाउंड बन रहा है वो बेसिकली किसी ना किसी एलिमेंट से बन रहा होगा, कोई ना कोई उसके रिएक्टेंट्स होंगे। तो चेंज ऑफ इंथैल्पी जो है, Heat of Formation किसको कहते हैं कि कितना चेंज आ रहा है इंथैल्पी का, जिसको जनरली हम शो करते हैं डेल्टा एच से, कितना इंथैल्पी का चेंज आ रहा है जब एक ग्राम मोल उस सब्सटेंस का बन रहा है अपने एलिमेंट्स के जरिए, यानी कि जो प्रोडक्ट है वो एक ग्राम मोल बन रहा है तो कितना चेंज ऑफ इंथैल्पी आ रहा है, it is known as Heat of Formation. और थोड़ा सा इसके अंदर अगर मैं एक्स्ट्रा वर्ड ऐड कर दूं तो what is standard Heat of Formation, तो उसमें कुछ स्पेशल कंडीशंस हम ऐड कर देंगे कि भाई स्टैंडर्ड Heat of Formation किसे कह रहे हैं। तो याद रखो स्टैंडर्ड Heat of Formation वो Heat of Formation है जब ऑल द सब्सटेंसेस इन्वॉल्व, जितने भी सब्सटेंसेस इन्वॉल्व हैं इन द रिएक्शन, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया आ, कि कुछ ना कुछ एलिमेंट्स होंगे वो इन्वॉल्व होंगे, तो जितने भी एलिमेंट्स इस रिएक्शन के अंदर इन्वॉल्व हैं आर ईच एट यूनिटी, वो यूनिट पर हैं, ठीक है, यूनिट है, वन मोल है, वन ग्राम मोल है, और दैट इज एक ही सिचुएशन में है जो कि है 25 degree Celsius and 1 atmospheric pressure. Standard Heat of Formation तब बनेगी जब वो एक ही टेम्परेचर और एक ही प्रेशर पर मौजूद हैं, तो उनका चेंज ऑफ इंथैल्पी जो है वो कहलाता है standard Heat of Formation. Generally Heat of Formation क्या है कि कोई भी कंपाउंड बना तो वो कंपाउंड में चेंज ऑफ एंथैल्पी कितना आया जब वो कंपाउंड बना है एक ग्राम मोल, और अगर ये काम किया जा रहा है at standard temperature and pressure, तो उसको जो है वो आप कह देंगे कि ये Heat of Formation जो है वो स्टैंडर्ड Heat of Formation है। जैसे मिसाल के तौर पे हम आज के इस लेक्चर के अंदर एक एग्जाम्पल को कंसिडर करने वाले हैं और इसके अलावा जो डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैं वो भी अपलोडेड हैं, मैं चैनल के जो है वो आई बटन में डाल दूंगा, वहां से आप देख लेना, क्योंकि इसके जो असाइनमेंट्स हैं या इसका जो आप कहते हैं कि प्रोग्रेस टेस्ट है, प्रोग्रेस टेस्ट फाइव, वो ऑलरेडी अपलोडेड है, उसमें दो एग्जाम्पल्स और हैं, उनको भी जाके देख सकते हो। लेकिन अभी फिलहाल मैं आपको एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ और वो Heat of Formation है आ, मीथेन की, कि मीथेन की Heat of Formation कितनी है। तो देखिए आपको कुछ सवाल इस तरीके से गिवन होता है। फॉर एग्जाम्पल पहला रिएक्शन है और ये रिएक्शन आपको दिया गया है कार्बन इन सॉलिड फॉर्म, वो रिएक्ट कर रहा है टू एच टू से, तो बन जाता है मीथेन। और हम क्या करना चाह रहे हैं, हम इसी का standard heat of formation calculate करना चाह रहे हैं, और स्टैंडर्ड Heat of Formation है तो याद रखिए वो होगी एट 25 डिग्री सेल्सियस। हम ये फाइंड करना चाह रहे हैं। तो मैं सबके साथ लिखूंगा नहीं, बट आप ये समझ जाएं, इधर से ही मिटा देता हूँ कि ये जो सारे के सारे हम कैलकुलेट करेंगे ये हम करेंगे एट 25 डिग्री सेल्सियस। ओके जी, उसके अलावा हमें कुछ रिएक्शंस गिवन होंगे जिनकी मदद से हम कैलकुलेट करेंगे। तो एक और रिएक्शन है हमारे पास, कार्बन सॉलिड जब रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ तो नतीजे में वो बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड, और इसमें जो इंथैल्पी के अंदर चेंज आता है वो आता है एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, 394 किलो जूल पर मोल, नेगेटिव आ रहा है तो इसका मतलब ये हो गया एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और दो रिएक्शंस और गिवन होते हैं, फॉर एग्जांपल ये आ गया H2 और ये आ गया वन अपॉइंट टू ऑक्सीजन, ठीक है, और फिर ये बना रहा है H2O। इसका भी Heat of Formation है जो गिवन है, इंथैल्पी गिवन है, ये है एक्सोथर्मिक रिएक्शन है 286 किलो जूल पर मोल, ठीक है जी। और आखिर में हमें गिवन है एक और रिएक्शन और ये हो जाएगा हमारा चौथा रिएक्शन। यहां पर बता रहे हैं कि when methane react with oxygen तो वो बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, ठीक है, H2O। और यहाँ पे जो चेंज आता है, हीट चेंज आता है, वो आता है एक्सोथर्मिक रिएक्शन है 890.34 किलो जूल पर मोल। सवाल आपको ना इस किस्म से गिवन होता है, तकरीबन इसी तरीके से सवाल गिवन होता है। अब उसको सॉल्व करने का तरीकेकार क्या है मैं आपको बता रहा हूं, आपने उसको समझना है। देखो, आपको रिएक्शन के राइट हैंड साइड पर मीथेन चाहिए, ठीक है, और आपको रिएक्शन के लेफ्ट हैंड साइड पे कार्बन चाहिए और हाइड्रोजन चाहिए, ऑक्सीजन नहीं चाहिए। ये बात आप याद रखिएगा, हमें ऑक्सीजन नहीं चाहिए जो हमारा रिक्वायर्ड रिएक्शन है उसके अंदर। तो सबसे पहले अब हमें किसी तरीके से ऑक्सीजन को खत्म करना होगा, और ऑक्सीजन को खत्म करने के लिए एक काम करते हैं, सबसे पहले नेमिंग वैसी कर लेते हैं। ये हो गई हमारे लिए इक्वेशन नंबर 1, ये हो गई हमारे लिए इक्वेशन नंबर 2, ये हो गई हमारे लिए इक्वेशन नंबर 3 and finally this is equation 4। तो सबसे पहले मैं चाह रहा हूं कि ऑक्सीजन को मैं किसी तरीके से कैंसिल करूं, और ऑक्सीजन को कैंसिल करने के लिए देखिए मेन तो हमारे पास ये इक्वेशन आ रही है जहां पे दो ऑक्सीजन है, ऊपर आपको कितना ऑक्सीजन नजर आ रहा है, यहाँ पे एक ऑक्सीजन है और यहाँ पर आपको आधा ऑक्सीजन नजर आ रहा है। तो इन दोनों को ऐड करके दो ऑक्सीजन मुझे चाहिए ताकि मैं कैंसिल कर सकूं, क्योंकि मुझे आंसर में जो आंसर वाली इक्वेशन है उसमें ऑक्सीजन नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम मल्टीप्लाई कराएंगे इक्वेशन 3 को 2 से। मल्टीप्लाई इक्वेशन 3 बाय 2, 2 से हम उसको मल्टीप्लाई करा रहे हैं। तो क्या बन रहा है हमारे सामने, हमारे सामने बनेगा ये, ये हो जाएगा टू एच टू, हाइड्रोजन के साथ 2 आ गया, यहाँ पर हो जाएगा टू ओवर टू ऑक्सीजन, और इसी तरीके से हो जाएगा टू एच टू ओ। ठीक है, 2 से मल्टीप्लाई करा दिया हमने, तो यहाँ पे क्या कैंसिल हो गया, यहाँ पे 2 से 2 हो गया कैंसिल, और ये हमारे पास क्या वैल्यू बनी, two H two plus O two, और ये आ गया हमारे पास टू एच टू ओ के बराबर। ठीक है, अब इसको कर देते हैं इक्वेशन 4, आ, 5 करना पड़ेगा, 4 ऑलरेडी है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे पास इक्वेशन 5 आई है इसमें हम ऐड कर देंगे हमारी इक्वेशन 2 को। एडिंग, यहाँ पे मेंशन कर देते हैं adding equation 2 and equation 5, ताकि टोटल हमें एक बड़ी सी इक्वेशन मिले। फिर उसको फाइनली माइनस करा देंगे इक्वेशन 4 से। तो इक्वेशन 2 वाले लिख लूँ देख के मैं, इक्वेशन नंबर 2 कौन सी वाली थी, C plus O two, C plus O two, और ये बना रहा था कार्बन डाइऑक्साइड। इसमें इक्वेशन 5 को ऐड करना है जो कि क्या है, two H two plus O two is equal to two H two O. ठीक है ना, इनको आपस में ऐड करना है। अच्छा, ऐड करने से पहले अब आप इस बात को याद रखिए कि जो इसकी हीट, अ, थी, इंथैल्पी का जो चेंज था, ये वाले रिएक्शन का जब हमने मल्टीप्लाई कराया है तो क्या वैल्यू थी इधर, ये हमारी इक्वेशन 3 में, इक्वेशन 3 में वैल्यू थी माइनस का 286। तो माइनस का 286 जो था, इसको जब हमने पूरी इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कराया तो इसकी एनर्जी की वैल्यू को भी 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ताकि हमें इक्वेशन 5 के डेल्टा एच की वैल्यू मिले। तो इक्वेशन 5 के डेल्टा एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, 2 मल्टीप्लाई बाय 286, ये हो गया हमारे पास 572। ये काम लाजमी करना है किलो जूल पर मोल। ठीक है, ये डेल्टा एच की वैल्यू आ गई। अब फाइनली जिन इक्वेशंस को हम ऐड कर रहे हैं उनकी ये जो वैल्यूज हैं, इंथैल्पीज हैं, इनको भी ऐड करना पड़ेगा। इसके लिए वैल्यू हमने क्या निकाली है, इसके लिए वैल्यू हमने निकाली है delta H is equal to 572 kilo joule per mole, और जो इक्वेशन 2 हमने लिखी है उसकी वैल्यू भी इधर लिख लेते हैं, वो है माइनस थ्री नाइन्टी फोर, और ये भी माइनस का आएगा, ये माइनस का होगा, इसका डेल्टा एच होगा माइनस का three ninety four, three ninety four kilo joule per mole.
ठीक है जी, तो अब ऐड कर लेते हैं। इधर ऐड करेंगे तो ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा हमारे पास carbon plus two H two आ गया। ऑक्सीजन कितने हो गए, ऑक्सीजन हो गए दो, तो टू ओ टू, और यहाँ पे सीधा सीधा आ जाएगा हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड और प्लस टू एच टू ओ। इनको हमने सीधा सीधा ऐड कर दिया और जब इनको हमने ऐड करा तो आपने इनकी इंथैल्पीज को भी ऐड करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा three ninety four plus five seventy two, ये हो जाएगा नाइन सिक्सटी सिक्स और साइन आएगा माइनस का, ठीक है, बड़े नंबर का साइन आता है, किलो जूल पर मोल। इक्वेशन फाइव तक हो गया था, एक इक्वेशन और हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारी इक्वेशन सिक्स। अब हम क्या करेंगे, अब हम इक्वेशन सिक्स को और हमारी इक्वेशन फोर को सब्ट्रैक्ट कराएंगे। ठीक है, फोर में, अ, मतलब कोई फ-, फर्क नहीं पड़ता, सिक्स में से फोर निकालो, फोर में से सिक्स निकालो, तो हम इसको मेंशन कर देते हैं। हम क्या कर रहे हैं, सबट्रैक्टिंग इक्वेशन सिक्स, फोर कर देते हैं फ्रॉम इक्वेशन सिक्स। सिक्स में से फोर को माइनस कर देते हैं। ठीक है, सिक्स में से फोर को माइनस करेंगे, सिक्स वाली आ गई हमारे पास carbon plus two H two plus two O two, और ये आ गया हमारे पास carbon dioxide plus two H two O, और इसकी जो हीट की वैल्यू है वो क्या है, इसकी हीट की वैल्यू है minus nine sixty six kilo joule per mole. इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है हमारी इक्वेशन फोर को, ये वाली मीथेन वाली जो है ना, क्योंकि अब मीथेन ही तो चाहिए। C H four plus two O two, C H four plus two O two, और ये क्या बना रहा है, ये बना रहा है हमारे पास carbon dioxide plus H two O, carbon dioxide plus H two O, carbon dioxide plus, और क्या गया हमारे पास, हमारे पास आ गया टू एच टू ओ, तो ये हो जाएगा टू एच टू ओ। ठीक है, अब इनको सब्ट्रैक्ट करना चाह रहे हैं, साइन चेंज होगी, तो ये भी माइनस का आ गया, ये भी माइनस का हो गया, और इसी तरीके से यहाँ पे भी माइनस हो गया, यहाँ पे भी माइनस हो गया। और डेल्टा एच की वैल्यू क्या थी इस रिएक्शन की, वो भी इधर लिख देते हैं। तो डेल्टा एच की वैल्यू है minus eight ninety point three four, minus का eight ninety point three four kilo joule per mole. तो सिंपल काम हमें क्या करना है, अब जो जो कैंसिल हो रहा है प्लस माइनस का उसको कैंसिल करो, ये प्लस का टू ओ टू और माइनस का टू ओ टू कैंसिल, इसी तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड प्लस माइनस का कैंसिल, और ये आ गया वाटर कैंसिल। अब जो जो बचा है उसे यहाँ पे लिख लेते हैं। कार्बन बचा है प्लस का, ठीक है, और क्या बचा है, हाइड्रोजन बचा है प्लस का, और मीथेन आ रहा है हमारे पास माइनस का सी एच फोर, और यहाँ पे फिलहाल तो कुछ भी नहीं है, तो फिलहाल कुछ नहीं है तो हमें क्या करना है, ये जो माइनस की वैल्यू है, इक्वेशन में माइनस तो होता नहीं है, तो यहाँ ले जाएंगे ताकि प्लस की वैल्यू आए। तो जब प्लस की वैल्यू लेकर आएंगे, इसकी जगह चेंज कर देते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास मीथेन सी एच फोर, और हमने सब्ट्रैक्ट किया था तो यहाँ पर इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा, साइन प्लस करनी पड़ेगी। जब यहाँ की साइन चेंज होगी इधर की साइन भी चेंज होगी, तो ये हो जाएगा 966 और ये आ जाएगा हमारे पास 890, ये बराबर आ जाएगा माइनस का 76। और पॉइंट थ्री फोर भी लगा देते हैं, चलो पूरा पूरी वैल्यू निकाल लें। तो ये हो जाएगा हमारे पास 890.34, पॉइंट के साथ भी वैल्यूज लिखो तो ये हमें वैल्यू मिलेगी डेल्टा एच की, जो कि फाइनल Heat of Formation है, ये है 75.66 किलो जूल पर मोल। तो इसका मतलब ये जो मीथेन की वैल्यू है वो इतनी आएगी 75.66 किलो जूल पर मोल। इस तरीके से हम कैलकुलेट कर लेते हैं Heat of Formation, कुछ इसी तरीके से इस्तेमाल करके, और इक्वेशंस को सिंप्लीफाई करना है, जैसे कि क्लास 10 के अंदर भी कर, बच्चे करते हैं, मल्टीप्लाई कराना किसी से, फिर ऐड कराना, सब्ट्रैक्ट कराना, ताकि वो इक्वेशन हासिल हो सके जो कि रिक्वायर्ड है। जैसे यहाँ पे carbon plus two H two था तो यहाँ पे भी carbon plus two H two आ गया और मीथेन हासिल हो गया। ठीक है भाई, तो ये एक, अ, लेक्चर था, अ, about Heat of Formation. I hope एक एग्जांपल से कुछ समझ में आया होगा, और बाकी आप जाके देख सकते हो प्रोग्रेस टेस्ट नंबर 5, उससे और प्रैक्टिस हो जाएगी। और कोई सवाल है तो बिल्कुल मुझे बताना, I will explain in the comment section. That's all for today. अल्लाह हाफिज़।